नमस्कार मित्रों जय मातादी मित्रों आप सुभी का बहुत स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल में चलिए इस वीडियो में आज बात करेंगे गुरुवार 8 सितंबर आपके राशे के महा राशेफल के बारे में जो की यहाँ चंदर राशेफल पर आधारी थे य साथ ही यहाँ बात करेंगे आपका लव लाइफ स्वास्त केरियर और धन की इस्तती कैसी रहने वाले हैं वहीं मित्रों आज आज आपको किन-किन चीजों से लेकर सावधान रहना होगा आखिर ऐसे कौन-कौन शेकारी आपके लिए फलदाई साबित होंगे आई ये जानती हैं वीडियो सुरू करने से पहले आप सबों से एक छोटा शर निवेदन हैं अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें शाथ ही एक प्यारा शक कमेंट जय लक्षमी नारायन जरूर लिख दें चलिए सबसे पहले जान लेतें आज की पं योग की बात करें तो शुकल योग रहेगा और चंद्रमा इस दिन कन्या राशी में रहेगा रात्री एक बज़कर पेंतालिस मिनट तक वहीं मित्रों इसके उपरांत तूला राशी पर संचार करेगा आज का सुब समय यानि कि अभिजित महुर्द की बात करें तो चाहर एक बज़कर चपन मिनट पर शुरू होगा तीन बज़कर अठाइस मिनट पर समाप्त होगा यह समय नए कारी करने से आपको बजना चाहिए क्योंकि यह समय और शुब माना जाता है चलिए बात करतें आज का राशी फल बिरिश्यक रासी जात को आज आप अपनी प् मान सम्मान बढ़ेगा एक दूसरे आज आज आपकी तारिफ करेंगे और आपकी सेवा सतकार से घर के बड़े बोज़ुर्ग काफी प्रसन रहेंगे काफी खुश रहेंगे किसी नजदी की रिस्तिदार से मिलते समय ध्यान रहे कि कोई पुरानी नकरात्मक बात दोबारा ना उठे इससे शंबंध आपके खराब हो शकती है और शंबंधों में खटास आशकती है ब्रिश्चिक रासी जात को विद्यार्थियों का मन अपने पढ़ाई से उचट रहेगा जिससे शिक्षा में व्यवधान आशकता है हम आपको बताना चाहेंगे जितना हो शकी अप जब शाइक गती वेधियां धीमी रहेगी किसमत को दोश ना देकर अपने काम के तरीके में बदलाव की जरूवत है काम करने की शैली को अपने बदलने का जरूवत है नौकरी पैसा लोगों को टारगेट पूरा करने में ज्यादा मेहनत करने पड़ेगी अधिक से अधिक तब ही आपका टारगेट पूरा हो शकता है ब्रिश्चिक रासी जात को बात करें लव लाइफ की तो लव लाइफ के लिए आज का बहुत बढ़िया दिन है अपने जीवन साथी का सहयोग आपके मनुबल वा आत्म विश्वास को बनाई रखेगा तथा आपसी संबंध भी मधूर रहेगा यानि देखें तो हर तरह से आज का बहुत बढ़िया दिन है ब्रिश्चिक रासी जात को बात करें शेहत की तो विशारों में नकार अत्मकता आने की वज़ा से कुछ डिप्रेशन या तनाव जैसी इस्तिती उत्पन हो शकती है हमेशा पॉजिटिव बने रहें और पॉजिटिव सोचें ब्रिश्च रासी जात को बात करें फाइदे और नुक्सान की फाइदा क्या है जमिन से जुड़ा कोई फाइदे मंद सोदा हो शकता है करियर के नए मौके मिल सकती है आपके कुछ उलजे हुए मामले आज सुलच जाएंगे नुक्सान क्या है किसी को पैसा आज आज आप उधार ना दे सेयर मार्केट में भी निवेश करने सी आज आज आप बच के रहें प्रेमी या जीवन साथी से भी अनबन हो शकती है बात करें शुबरंग की तो आज आपका शुबरंग के सरिया कलर रहेगा और भाग यंक आज आपका तीन है उपाय की बात करें तो गन फती अर्थ सिर्ष का पाट करें आपकी सबी समस्याओं का समाधान होगा